गरिबों के आवाज अंसुनी करके पैसे लूट कर अयाशी में जीने वाला एक व्यक्ती बेटी के साथ अन्याय करने वाला एक व्यक्ता एक व्यक्ती चारी स्थ्री रोगियों की परवाह न करते हुए समाज को लूट कर धन कमाने वाला एक डॉक्तर मनुष द्वारा बनाए मूर्दियों की उपासना करने के लिए लोगों को विवर्ष करने वाला एक मनुष जीवन की पुस्तक में जिनके नाम नहीं लिखे गए नर्ग की आग के पात रठे रेंगे जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुच्छती जीवन की पुस्तक भी खोली जाएगी जीवन में दुख में पड़े लोगों को आशा दे कर अनेकों को एशू के बारे में बताने वाला एक वेक्ती अपनी छोटी कमाई से भी सूसमा चार प्रचार के लिए सहायता दे कर परमेश्वर के वचन के अनुसार जीवन बिताने वाली एक स्त्री जरुवत मंदों के सहायता करके परमेश्वर का वचन बताकर जीवन व्यती करने वाला एक मनुश्य परमेश्वर का वचन सुनकर मन भिराकर मसिय को उधार करता और प्रभू के रूप में स्विकारने वाली एक स्त्री परमेश्वर के वचन के निमत खुद की जान तक लुटाने को तैयार एक व्यत्ती शरीर में रहते समय वचन का पालं करके जीवन बिताने वाले लोगों के शरीर को देजस्वी स्वर्गिय शरीर में रुपान तरिक करके अनंद कालिक रहने के स्थान पर ली जाया जाएगा जीवन की बुस्तग में नाम लिखे हुए हर एक को स्वर्गिय लोग में प्रवेश मिलेगा पुरानी बाते बीच जाएगे जीवन कालिक पर लोग में लोग में प्रवेश में रुपान दान पर लोग में जाएगे झाले, झाले, उञाले, बै़क सन्हों बाद ही, झाले, झाले, झाले. अब कोई भी दुख या वेदना या त्लेश या कुर्कुडाना नहीं होगा वहाँ न शत्रुता होगी ना जगडे और ना ही त्लेश बस शांती समाधान और आनन्द ही होगा हर स्वर्ख से परमेश्वर के पास से पवित्र नगर नया यरुशलें उतराएगी उसकी शेहरपना की जुडाई यशब की होगी और नगर ऐसे चोखे सोने का जो स्वच कांच के समान हो हर एक भाटक मोतियूं का होगा इसराइल के गोत्रों के और प्रेरिटों के नाम उसमें गड़े होंगे केवल जिनके नाम मेमने के जीवन गरंथ में अंकित हैं वही इसमें प्रवेश कर पाएगे उस नगर में सूर्य और चांग के उजाले का प्रयोजन नहीं होगा क्योंकि परमेश्वर के तेज से उसमें उजाला होगा उसके भाटक कभी बंद ना होंगे और रात वहां ना होगी सिंगासन से निकलती हुई जीवन के जल की एक नभी होगी वहाँ पर परमेश्वर द्वारा चुने गए सभी लोग वहाँ पर प्रतिफल पाएंगे और उसके बाद मृत्यू न रहेगे वहाँ पर जीवन का पेड़ है इशू ही मार्ग सत्य और जीवन है मौत की चपेड से मनुष्य को छुडा कर अनंत काल का जीवन देने के लिए एशू मसेह दुबारा आएंगे इस सत्य को आप मत भूलिए इस सत्य को आप मत भूलिए इस सत्य को आप मत भूलिए इस सत्य को को आप मत भूलिए ओस आप मत भूलिए झाल झाल